तो आज का जो वचन है <clears throat> वो बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छे मुद्दे पर है, और वो है मसीही और पैसा। कितने रुपए का नोट बना हुआ है? कितने रुपए का नोट है? द नोटों की पहचान सबको है, है ना? ऑल राइट, सो आज का जो वचन है ये मसीही और uh, और पैसा, the Christian and finances. और ये इसलिए हम बता रहे हैं क्योंकि पैसा भी हमारे जीवन का एक भाग है, हम उससे मुकर नहीं सकते। जी हम तो विश्वासी हैं, हम तो यीशु मसीह के नाम पे विश्वास करते हैं और हमें तो पैसों से कोई लेन देन नहीं है। क्या ऐसा कह सकते हैं हम? आज यहाँ पर आने के लिए भी आपको पैसे खर्च करने पड़े होंगे, कुछ तो खर्च करना पड़ा होगा बहुत से लोगों को जो दूर से आए हैं। आज आपने कुछ खाया, आपने खरीद के खाया होगा। तो हम नहीं कह सकते कि हम तो क्रिश्चियन हैं, हम तो मसीही हैं, विश्वासी हैं, हमारा पैसों से कोई लेन देन नहीं है। ऐसा नहीं है, हमारा पैसों से अच्छा खासा लेन देन है। ठीक दुनिया की तरह जीवन जीने के लिए पैसा चाहिए। हमारे पास हमारी तनख्वाहें, हमारी सैलरीज बड़ी लो हैं, इनएडिक्वेट हैं। खर्चों में, सैलरीज में हमारा जो हमें तनख्वाहें मिलती हैं उसमें हमारे खर्चे पूरे नहीं होते। हर साल इन्फ्लेशन मतलब महंगाई हर साल बढ़ते जा रही है। हमारी नौकरियों का डर हमेशा हमें लगा रहता है कि शायद ये नौकरी से मुझे निकाल ना दें। आपने देखा पेट्रोल डीजल के दाम कितने बढ़ रहे हैं। हमारी बचत है ही नहीं, बचत या तो इतनी कम बचत है जो नाम मात्र है, मतलब बहुत कम हम हम बचा पाते हैं। बच्चों की पढ़ाई का खर्चा कितना ज़्यादा है, या फिर इलाज करने का। मुझसे पूछो, जब से एरियाना पैदा हुई है, इलाज का खर्चा ही इस देश में हमें कितना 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 पैसा खर्च करना पड़ता है। कि किराए बहुत ज़्यादा हैं और हमारे भविष्य को लेकर हमें डर है कि कैसे होगा, बच्चों की पढ़ाई कैसे होगी जब बच्चे बारहवीं के बाद की पढ़ाई करेंगे, या बच्चों की शादियां कैसे होंगी। कॉन्स्टेंटली पैसा हमारे जीवन का एक अटूट भाग है। हमारा हमारा जीवन पैसों से जुड़ा हुआ है। पैसा एक प्रैक्टिकल चीज़ है और विश्वासी लोग भी पैसे से अपने आप को काट नहीं सकते हैं। जीवन जीने के लिए हमें पैसों की ज़रूरत है। और पैसा पैसे के बारे में हम कैसा सोचते हैं, इसका असर पड़ता है हमारे ऊपर, हमारी अंदर की शांति पर, हमारे अंदर के आनंद पर, हमारे आत्मिक जीवन पर और हमारे फल पर। फल मतलब हम अपने जीवन में क्या करते हैं, प्रभु के लिए क्या करते हैं, राज्य के लिए क्या करते हैं, किस प्रकार का जीवन जीते हैं। पैसे के बारे में हमारी विचारधारा उस पर भी असर डालती है। पैसा बड़ी प्रैक्टिकल चीज़ है। पैसा आ, पैसा हमें बहुत तरह से पैसा बदल देता है और उस पैसों को लेकर उसका असर हमारी जिंदगी पर होता है, जरूर होता है। पैसा एक बड़ी प्रैक्टिकल चीज है और हम उससे भाग नहीं सकते हैं। बाइबल पैसे के बारे में बहुत कुछ सिखाती है।
बाइबल, बाइबल के अंदर परमेश्वर के वचन में पैसों को लेकर शिक्षा साफ-साफ परमेश्वर ने हमें दी है। और आज मेरा मकसद है कि मैं आपके सामने पैसों को लेकर कुछ बातों को सिखाऊं जो परमेश्वर के वचन में लिखा है। पैसा अपने आप में बुरी चीज नहीं है। पैसा अपने आप में बुरी चीज नहीं है। पैसा अच्छा या बुरा कैसे बनता है? जिस प्रकार हम उसको इस्तेमाल करते हैं या जिस प्रकार हम पैसे को लेकर सोचते हैं, हम पैसे को अच्छा या बुरा बनाते हैं। वरना पैसा सिर्फ एक चीज है जो बहुत इंपॉर्टेंट, जो बहुत जरूरी चीज है, दैट्स इट, बस वही है पैसा। उसको बुरा हम बनाते हैं और पैसों का अच्छा उपयोग भी हम करते हैं। अपने आप में पैसा कोई बुरी चीज नहीं है। सबसे पहले मैं कुछ बातें आपको बता देना चाहता हूं। सबसे पहले वो ये है कि प-, अ, सारा पैसा परमेश्वर का है। सारा पैसा किसका है? आपको लगता है सारी मेहनत तो हम करते हैं और सारा पैसा किसका हो गया? क्या ये सच है? सारी मेहनत तो हम करते हैं, पैसा कौन ले गया? परमेश्वर। अगर हम मेहनत करते हैं तो पैसा हमारा होना चाहिए। आप में से कुछ लोग हैं डबल ड्यूटी करते हैं, two jobs at one time, रात को सिर्फ तीन घंटे सोते हैं। तो फिर आप मेहनत करते हो तो पैसा परमेश्वर का है, वो तो अपने सिंहासन पे बैठा है, आराम से विराजमान है, शानो शौकत से, उसको जो चाहिए उसके तो स्वर्गदूत चा-, चारों ओर लगे हैं, उसकी सेवा कर रहे हैं। तो फिर परमेश्वर का पैसा जो मेहनत करता है उसका होना चाहिए। लेकिन यही है, यहीं पर यह हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है। पैसों के बारे में अगर हमें, अगर हमने हमारे सोच विचार और हमारे जीवन को यदि हमें ठीक करना है तो यहां से शुरुआत करनी होगी कि मैं जो कुछ भी कमाता हूं सब परमेश्वर का है। सुनने में समझ में आ रहा है? हम जो कुछ भी कमाते हैं वो परमेश्वर का है, और जितना भी धन दौलत है दुनिया के अंदर वो किसकी है? वो परमेश्वर की है। यहां पर यह वचन आपको मिला है आज, इसको खोल के रखिए, बत्ती बना के जेब में ना रखें, इसको अपने हाथ में रखिए। और यहां पर देखिए सबसे पहला वचन क्या लिखा हुआ है। यहां पे हम हाग्गै उसके दो के आठ में पढ़ते हैं, परमेश्वर कहता है चांदी तो मेरी है और सोना भी मेरा है, सेनाओं के यहोवा की यही वाणी है। परमेश्वर क्या बोलता है? और यहां पर अगर हम बाइबल खोल के देखेंगे ना, तो परमेश्वर सारी दुनिया के सारे देशों की बात कर रहा है। और परमेश्वर कहता है पूरी दुनिया के सारे देशों का सोना चांदी मेरा है। परमेश्वर कहता है सब कुछ परमेश्वर का है। उसके बाद अगला वचन देखो जो वहां पे हम पढ़ते हैं। अगला वचन, वचन नंबर दो, भजन संहिता। आपको देख, देख रहे हैं मेरे साथ? आप दिख रहा है आपको वचन नंबर दो दिख रहा है? तो हाँ, पढ़िए मेरे साथ, पढ़िए भजन संहिता चौबीस का एक पढ़ो। पृथ्वी और जो कुछ उसमें है यहोवा का ही है, जगत और उसमें निवास करने वाले भी परमेश्वर के हैं। तो सारा धन किसका है? परमेश्वर का है। सब कुछ परमे-, सारी धरती परमेश्वर की है। ऑल मनी, सारा धन परमेश्वर का है।
जित-, जितनी भी खूबसूरत चीजें हैं वो परमेश्वर की है। ये आसमान परमेश्वर के हैं, बादल परमेश्वर के हैं, अलग-अलग जो प्लैनेट्स हैं, अ, हिंदी में क्या बोलते हैं प्लैनेट्स को? ग्रह, अलग-अलग ग्रह वो परमेश्वर के हैं। ये सूरज परमेश्वर का है, ये चाँद परमेश्वर का है, ये नदियाँ परमेश्वर की हैं, ये स-, अ, समुद्र परमेश्वर का है, ये पहाड़ परमेश्वर के हैं, गहरे गहरे जंगल परमेश्वर के हैं, और यहाँ तक कि पृथ्वी के सारे लोग किसके हैं? परमेश्वर के हैं। परमेश्वर से बड़ा और ऊँचा और महान और अमीर कोई नहीं है। सब कुछ परमेश्वर का है। और वो पैसा दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार जो आप अपने घरों में कमा करके लाते हो हर महीने, आप कमाते हो पर उसका मालिक कौन है? परमेश्वर है। सब कुछ दशवांश परमेश्वर का नहीं है। बाय the way, दशवांश तो नए नियम में साफ-साफ सिखाया भी नहीं गया। और अगर आपको दशवांश का पालन करना है, आपको मालूम है दशवांश, अ, कितना होता है? दस परसेंट नहीं होता है। बाइबल का दशवांश तेईस चौबीस परसेंट होता है। अगर हम सही रीति से बाइबल को पढ़ेंगे, पुराने नियम में जहाँ पे लोग अपनी कमाई का दसवां हिस्सा देते थे, तो पू-, वो अपनी हर एक चीज का दसवां हिस्सा देते थे। वो हमारी तरह नहीं थे कि वो महीना भर काम करते हैं फिर उनको कुछ पैसा मिलता है उसका दसवां अंश वो जाके मंदिर में दिया, ऐसा दिया करते थे। ऐसा नहीं है। जिस तरीके से इज़राइल के लोग, परमेश्वर के लोग दशवांश दिया करते थे, अगर हम आज उसको उसी तरीके से स-, अगर लागू करना है तो आपकी जो मासिक आय है, आप जो हर महीने कमाते हो, उसका कितना प्रतिशत देना पड़ेगा? तेईस परसेंट। कितना? तेईस परसेंट देना पड़ेगा। तो बा-, तुम दशवांश की बात तो छोड़ ही दो, नए नियम में यीशु मसीह के आने के बाद सब कुछ परमेश्वर का है और हमें दशवांश से बढ़कर तेईस परसेंट से बढ़कर हम परमेश्वर को दे सकते हैं। हालेलुया। तो सब कुछ मेरे प्रियो परमेश्वर का है। दूसरी बात, परमेश्वर हमें पैसा कमाने में सक्षम बनाता है। उसका पैसा है, बट उसका पैसा हम पालें मेहनत करके। पैसा कमाने के योग्य हमें कौन बनाता है? परमेश्वर बनाता है। इस बात को भी हम वचन में देखेंगे। तीसरा वचन देखिए, व्यवस्था विवरण आठ का अठारह। मेरे साथ सब लोग पढ़ें, एक दो तीन पढ़ो। परंतु तू अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण रखना, क्योंकि वही है जो तुझे संपत्ति प्राप्त करने के सामर्थ्य इसलिए देता है कि जो वाचा उसने तेरे पूर्वजों से शपथ खाकर बांधी थी तू उसको पूरा करे। यहां पे हम क्या देखते हैं? तू परमेश्वर को याद रखना, क्यों? क्योंकि वही है जो तुझे संपत्ति प्राप्त करने का सामर्थ्य देता है। संपत्ति, धन, पैसा, वो कमाने के योग्य हमें कौन बनाता है? परमेश्वर बनाता है। इसलिए पर धन स्टार्टिंग पॉइंट, सारा धन किसका है?
पर हमें कैसे मिलता है? परमेश्वर हमें योग्य बनाता है। परमेश्वर पैसे के खिलाफ नहीं है। आज मैं आपको बताना चाहता हूं, सिखाना चाहता हूं, परमेश्वर पैसों के खिलाफ नहीं है। इनफैक्ट परमेश्वर हमें पैसा कमाने में हमें योग्य बनाता है, हमें सक्षम बनाता है। मेरे प्रियो, पैसा भी परमेश्वर की ओर से एक वरदान के रूप में हमारी जिंदगी में कार्य कर सकता है। ये हमारा पाप है कि हम परमेश्वर के हर वरदान को बिगाड़ के गलत तरीके से गलत कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमारा शरीर है, हमारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है, लेकिन इस शरीर के साथ हम पाप करते हैं, इस शरीर के साथ हम गलत काम करते हैं, इस शरीर को हम उसमें धुआं डालते हैं, उसमें शराब डालते हैं, उसमें <coughs> हम गलत संबंध बनाते हैं, शादी के पहले शारीरिक संबंध बनाते हैं, शादी के बाद पति पत्नी को छोड़ किसी और के साथ। क्या है शरीर? परमेश्वर का वरदान है, पर हमने उसे गलत कामों के लिए इस्तेमाल कर दिया। उसी प्रकार पैसा परमेश्वर की ओर से इस दुनिया में जीने के लिए और अच्छे काम करने के लिए, उसके राज्य का काम करने के लिए पैसे को हमें एक गिफ्ट के तौर पे देता है, एक तोहफे के तौर पे देता है, पर हमने हमारे पाप के कारण पैसे को गलत चीज बना दिया। और क्योंकि हम पैसे को परमेश्वर मानने लगते हैं, हम पैसे को परमेश्वर का स्थान दे देते हैं, तो हमने क्या कर दिया? हमने हमने पैसे को भगवान बना दिया, और ऐसा करने से हम और ज्यादा पाप में डूब गए हैं। लेकिन परमेश्वर पैसे के खिलाफ नहीं है तब तक जब तक हम पैसे को पैसे की जगह पे रखें। पर, सब कुछ परमेश्वर का है और परमेश्वर हमें पैसा कमाने के लिए सक्षम बनाता है। तीसरी बात, परमेश्वर हमारे आनंद के लिए सब कुछ देता है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, परमेश्वर हमारे आनंद के लिए सब कुछ देता है। चौथा वचन देखो, पहला तीमुथियुस छह का सत्रह, इस संसार के धनवानों को आज्ञा दे कि वे अभिमानी ना हो और चंचल धन पर आशा ना रखें, परंतु परमेश्वर पर जो हमारे सुख के लिए सब कुछ बहुतायत से देता है। आज मैं याद करता हूं उस दिन को, मैं कल एक नौजवान को बता रहा था, मुझे वो दिन याद आता है जब ये कहानी हमें हमारे घर से पता चली, हमारी दादी से पता चली कि मेरे और मेरे पापा ने हमें हमको बताई थी कि हम जब पाकिस्तान और भारत का जब बंटवारा हुआ तो मेरे दादा पाकिस्तान में उनकी बहुत सारी ज़मीन थी, खूब सारी ज़मीन थी, और सब छोड़कर अपने परिवार को लेकर इस तरफ INDIA, भारत की तरफ आ गए। सब कुछ वहाँ पे रह गया। जलालाबाद पाकिस्तान बॉर्डर INDIA की तरफ हमारी अभी भी बहुत सारी ज़मीन है, ज़्यादातर वहाँ रह गई, थोड़ी सी ज़मीन यहाँ थी जो बड़े साल 15-20 साल केस चला, लेकिन वो हमें नहीं मिली क्योंकि किसी और ने उसको हड़प लिया था। तो हमारा परिवार गर, गरीबी के उसमें देखा रहे तो काफ़ी गरीब हो चुका था। मेहनत करी और उस प्रकार सब आगे बढ़े। और मैं ये देखता हूँ कि किस प्रकार मेरे पिताजी, क्योंकि मेरे, मेरी दादी एक गांव के अंदर सूट सिला करती थी, वो जो सिलाई का काम करती थी, और मेरे पिताजी के सारे भाई एक मिशनरी हॉस्टल में जाकर पले बड़े, अच्छी पढ़ाई हासिल कर ली, कॉलेज चले गए, कोई वकील बन गया, कोई बिजनेसमैन बन गया, कोई बाहर देश चला गया काम करने के लिए, अच्छा जीवन। लेकिन सिर्फ मेरे पिताजी ज़्यादा पढ़ नहीं पाए, क्योंकि वो मेरी दादी की मदद करने के लिए उनको घर में रोक लिया गया कि तू पूरे गांव में जा जाकर पैसा इकट्ठा करेगा। जितने पैसे, मतलब मेरी दादी सूट सिलती थी और सिलाई करती थी, और मेरे पिताजी जाकर के उसको घर घर सूट देना और पैसे इकट्ठा करना, वो उनका काम था। उस वजह से वो पढ़ाई नहीं कर पाए। खैर, जब वो बड़े हुए तो उन्होंने अपना जीवन शुरू किया और एक सिलाई मशीन, हाथ से चलाने वाली सिलाई मशीन लेकर और एक फट्टा जो इस पे कटिंग करते हैं, मास्टर जी अपनी कटिंग करते हैं, वो लेकर के वो लुधियाना चले गए। वहाँ सड़क के किनारे बैठकर उन्होंने अपने सिलाई का काम शुरू किया और धीरे धीरे वो, वो अपने जीवन में आगे बढ़े, दुकान ली, और जब उनकी मृत्यु हुई तो उनका अच्छा खासा बिजनेस था, अच्छे खासे पैसे आते थे, फैक्ट्री थी, काफ़ी अच्छा, परमेश्वर ने बहुत आशीष दी थी। जब उनकी मृत्यु हुई, आज मैं अपने जीवन को देखता हूं, मैं, मैंने एक इस चीज को देखा है, परमेश्वर हमारे आनंद के लिए सब कुछ देता है। आज हमारे घर में हर एक चीज है क्योंकि परमे हमने मेहनत करके कमाया नहीं मेरे प्रियो, परमेश्वर ने अपनी दया से हमें जो कुछ हमारे पास है परमेश्वर ने दिया है। परमेश्वर इस वो किल जॉय नहीं है, मतलब परमेश्वर बोलेगा तुम यहीं सड़ो, तुम यहीं रहो, तुम्हारे घर में पंखा, पर, ऐसा परमेश्वर नहीं है। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? परमेश्वर इस जीवन के जीवन के अंदर जो छोटी-छोटी बातों के अंदर जो हम सुख प्राप्त करना चाहते हैं, परमेश्वर उसके खिलाफ नहीं है कि हम छुट्टी मनाएं, हम भी अपने घर में एक कूलर खरीद लें, एसी खरीद लें, हम भी साइकिल से हटकर मोटरसाइकिल पे आ जाएं। परमेश्वर इन चीज़ों के अगेंस्ट नहीं है, इसके विरुद्ध नहीं है। बस परमेश्वर ये चाहता है हम उन चीज़ों के लिए पागल ना बन जाएं, हमें उन चीज़ों की धुन ना ऐसी लग जाए कि अपने परिवार को भूल जाएं, बच्चों को भूल जाएं, बीवी को भूल जाएं, परमेश्वर को भूल जाएं, अपने पड़ोसियों को भूल जाएं, अपने खानदान को भूल जाएं, और एक धुन सवार है पैसा कमाना है। इसके खिलाफ है परमेश्वर, क्योंकि पैसों की धुन, पैसों का प्यार हमें हर तरह की बुराई में डाल देता है। वचन साफ-साफ इसके बारे में बताता है। इसलिए परमेश्वर इसके खिलाफ नहीं है। परमेश्वर साफ-साफ कहता है कि वचन साफ-साफ कहता है कि परमेश्वर हमारे आनंद के लिए हमें सब कुछ देता है। परमेश्वर पैसों के खिलाफ नहीं है, अमीर लोगों के खिलाफ नहीं है। कभी-कभी हम लोग जो ज्यादा अमीर नहीं हैं, हमें लगता है कि अमीर लोग उनको देखो वो बुरे लोग हैं। आपको पता है ये आप, आपका पाप बोल रहा है, क्योंकि हम किसी को अमीर देखकर हमारे मन में जलन होती है, हम अपने ऊपर तरस खाते हैं, वो भी पाप है, और हम दूसरों पे जलते हैं, उन पर दोष लगाते हैं, ये भी पाप है।
किसी की आशीषों के लिए हमें कभी भी कुड़ना और जलना नहीं चाहिए। परमेश्वर अमीर लोगों के खिलाफ नहीं है और ना ही परमेश्वर गरीब लोगों के खिलाफ है जो मेहनत करके परमेश्वर की अधीनता में चलकर आशीष पाकर जो अमीर हो जाते हैं या होना चाहते हैं, परमेश्वर उनके खिलाफ नहीं है। बाइबल के अंदर अय्यूब बहुत अमीर आदमी था, परमेश्वर का भय मानता था। अय्यूब अत्यंत अमीर आदमी था। बाइबल के अंदर अब्राहम, इसहाक, याकूब, ये सब बड़े अमीर लोग थे। अब अब्राहम तो बहुत अमीर खानदान से आया, बाद में परमेश्वर ने बुलाया तो वो तंबुओं में रहने वाला गरीब बन गया, लेकिन कुछ सालों के बाद वो बहुत विख्यात और बहुत ही अमीर आदमी बन गया। बहुत धन दौलत था उसके पास, इसहाक के पास था, याकूब के पास था। परमेश्वर परमेश्वर ने खुद उन्हें आशीष दी, गॉड प्रॉस्पर्ड देम। परमेश्वर ने इज़राइल को आशीष दी, बाय द वे। तो परमेश्वर पैसे के खिलाफ नहीं है। आज आपको वचन सुनकर मजा आ रहा होगा, आ रहा मजा कि अब तो पैसा कमाएंगे, और अब तो चर्च वालों ने बोल दिया पैसा कमाओ दबा के, कोई दिक्कत नहीं है। अब सुनते जाना, ठीक है, मेरे साथ ही हो। परमेश्वर इस बात के खिलाफ नहीं है कि आप मेहनत कमाएं और बहुत सारा पैसा कमाएं। ये ध्यान रखें कि जो भी आप कमाते हो वो है किसका? परमेश्वर का। वो सब कुछ पैसा वो परमेश्वर का है, और परमेश्वर चाहता है कि मनुष्य पैसा प्राप्त करे। परमेश्वर चाहता है कि मनुष्य उसकी जरूरतें पूरी हो और उसके पास जरूरतों से भी बढ़कर हो। सुनते जाओ, आज मैं बोल रहा हूं ये सारी बातें आपको सुनने में अच्छा लग रहा है, बट सुनते जाओ, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। परमेश्वर मनुष्यों को आशीष देता है। बाइबल तो ये भी बताती है कि हम पैसा कैसे कमा सकते हैं। बाइबल उन सिद्धांतों को बताती है कि आप अपने जीवन में पैसों की प्राप्ति कैसे कर सकते हैं। सुनते जाइए किस प्रकार हम अपने जीवन में हम पैसा पैसा कमाने के लिए बाइबल के सिद्धांत। What does the Bible teach? किस प्रकार हम पैसा कमा सकते हैं, पैसा बढ़ा सकते हैं। अगर आप सुनना चाहते हो तो हाथ उठा दो। ओके, अब आपको लगेगा लो पास्टर ये तो हमको मालूम ही था, क्योंकि पहली चीज जो बाइबल सिखाती है ना पैसा कमाने के लिए वो क्या है? बोले वो तो हम करते ही हैं। ये बाइबल का बेसिक तरीका है आप पैसा कैसे प्राप्त कर सकते हैं। बाइबल बताती है कि हमें काम करना है। यहां पे ये वचन नहीं लिखा, पर इस जो मैं बोल रहा हूं वो सुनिए। नीति वचन चौबीस का चौदह का कागज पे नहीं लिखा, ध्यान से सुनिए। लेकिन नीति वचन चौदह का तेईस में ऐसे लिखा है, सारे परिश सारा परिश्रम हमारे लिए लाभ लेकर के आता है, परंतु केवल बातें करने से गरीबी आती है। ये परमेश्वर के वचन शास्त्रों में लिखा है। क्या सारी मेहनत क्या लेके आती है?
मुनाफा लेकर के आती है, लाभ लेकर के आती है। परंतु जो खाली बकवाद करते हैं, जो खाली बोलते हैं, बात करते हैं, उससे क्या आती है? गरीबी आती है। आपने कभी ऐसे लोगों को देखा जो बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मैं तो ये कर सकता हूं, मैं तो बस मुझे मौका मिल जाए मैं ऐसा कर सकता हूं, पर वो आदमी अपने रोज रोज की रोटी के लिए अपने बूढ़ा होने के बाद भी वो अपने घर वालों से मांग कर खाता है। आपने ऐसे लोग देखे हैं? मैंने देखे हैं ऐसे लोग जो बातें बहुत करते हैं पर जिंदगी में कभी कुछ हासिल नहीं किया, क्योंकि वचन कहता है अगर तुम मेहनत करोगे तो उससे लाभ होगा, लेकिन अगर तुम खाली बातें करोगे तो उससे तुम गरीब हो जाओगे या, या फिर गरीब ही रहोगे। बाइबल हमें सिखाती है कि काम करना परमेश्वर के द्वारा दिया हुआ एक सिद्धांत है। अगले हफ्ते हम काम के बारे में, द क्रिश्चियन एंड वर्क, विश्वासी और कार्य, काम करना, इसके बारे में अगले हफ्ते हम आपको सिखाएंगे। <clears throat> बाइबल तो ये तक बताती है, दूसरा थिस्सलुनीकियों उसका तीन दस ग्यारह वचन नंबर पांच को देख लीजिए, आपके पास देख लीजिए क्या लिखा है उसमें, पढ़ो सब, सब लोग मिलके पढ़े, वन टू थ्री सब पढ़े। और जब हम तुम्हारे यहां थे तब भी यह आज्ञा तुम्हें देते थे कि यदि कोई काम ना करना चाहे तो खाने भी ना पाए। तो वचन क्या बोलता है? जो काम नहीं करता ना उसे रोटी भी नहीं खानी चाहिए। सख्त है लेकिन सच है और हमें इसको लागू करना चाहिए। जो काम नहीं करता वो खाना भी ना खा, उसको खाने का हक नहीं है। बाइबल बताती है इस बात को। आगे देखिए, हम तो सुनते हैं कि कितने लोग तुम्हारे बीच में अनुचित चाल चलते हैं और कुछ काम नहीं करते, औरों के काम में हाथ डालना चाहते हैं, किसी औरों को भी काम नहीं करने देते, उनको भी रोकेंगे, तू भी आज काम पे मत जा, चल अपन कहीं और चलते हैं। मेरे प्रियो, बाइबल के अंदर काम करना एक बड़ी गंभीर बात है। पता हम लोगों, हम लोगों ने क्या किया है चर्च के अंदर, पूरे दुनिया में और INDIA में खास तौर पे क्या हो गया है, विश्वासी लोग ना प्रार्थना ज्यादा करते हैं, काम कम करते हैं। जो प्रभु के लोग हैं ना, ये प्रार्थना ज्यादा करेंगे, काम कम करेंगे, और ऑफिस में काम करेंगे मन को मारकर, खुशी से काम नहीं करेंगे, एक्सेलेंट वर्कर्स नहीं है, अच्छा काम नहीं करते, झूठ बोलकर छुट्टियां मारते हैं, अपने बॉस को परेशान करते हैं, अपने काम को उत्तम तरीके से नहीं करते। ये हमारी रेपुटेशन है, आपको मालूम है, विश्वासी लोगों की रेपुटेशन है, जो कि बड़ी उदास करने वाली बात है। हमें लगता है उपवास प्रार्थना करना, बाइबल पढ़ना, चर्च जाना, छुट्टियां मार के चर्च कैंप जाना उचित बात है, झूठ बोलकर चर्च में आना उचित बात है, परमेश्वर के पास जाना ना झूठ चलेगा, हम ये सोचते हैं, क्योंकि हमने काम को हमने सोचा ये तो संसारिक चीज है, चर्च जाना स्पिरिचुअल आत्मिक बड़ा अच्छा काम है, काम तो बोझ है ना, करना पड़ेगा। तो काम में हम प्रभु की महिमा नहीं करते हैं जब हम मन मार के काम करते हैं, जब हम काम चोरी करते हैं, जब हम सुस्ती करते हैं, जब अपने अपने बॉस की बुराई करते हैं, जब हम झूठ बोलते हैं, जब अपने काम को हम जानते हैं ये काम मैं और अच्छे से कर सकता हूं और हाई लेवल पे ये काम कर सकता हूं, पर हम नहीं करते हैं क्योंकि हमारी गलत सोच ने हमको ये बता दिया चर्च जाना प्रभु के लिए अच्छा है, वो तो अच्छे नहा धो के जाएंगे, प्रार्थना करेंगे और चाइना में सुसमाचार के लिए प्रार्थना करेंगे, अपने काम को ठीक से नहीं करेंगे। मेरे प्रियो, वहीं पर आप परमेश्वर की महिमा अपने जीवन में कम कर रहे हो, नहीं कर रहे हो। <clears throat> खैर, काम के बारे में अगले हफ्ते और बहुत कुछ हम सीखेंगे। मेरा सवाल सिर्फ इतना है, क्या आप काम करते हैं? क्या आप काम करते हैं? क्या आप काम पर झूठ बोलते हैं? क्या आप मेहनत करते हैं? क्या आप पैसों की हेराफेरी करते हैं अपने काम पर? क्या आप काम ना करने के बहाने ढूंढते हैं? क्या आप कारण ढूंढते हैं कि आपको काम करना ही ना पड़े? क्या आपके पास पैसा नहीं है? मेरे प्रियो, सोचो, शायद आपके घर की, मैं नहीं कहता ऐसा हर वक्त है, लेकिन शायद आपके घर की जो हालत है वो इसलिए है क्योंकि आप मेहनती नहीं हो, आपने मेहनत नहीं की। ऐसा बहुतों के जीवन में सच है। वचन में लिखा हुआ कि तुम, नीति वचन उसका, हाँ, वचन नंबर छह देख लो। हाँ, पढ़ो सारे, क्या कहता है? जोर जोर से बोलो, अपने पास वाले भाई को बोलो। हाँ बोलो बोलो, हाँ चलो आगे बोलो। हे आलसी, चींटियों के पास जा, उनके काम पर ध्यान दे और बुद्धिमान हो। ऐ, हमें चींटियां सिखाएंगी बुद्धिमत्ता? एक्चुअली सिखाएंगी। देखो कैसे, कैसे उनके न तो कोई न्यायी होता है, ना प्रधान होता है, ना प्रभुता करने वाला होता है, कोई बॉस नहीं होता चींटियों का ना। फिर क्या लिखा है? तो भी वे अपना आहार धूप काल में संचय करती हैं और कटनी के समय अपनी भोजन वस्तु बटोरती हैं। हम चींटियों से सीख सकते हैं मेहनत के बारे में, अपने घर चलाने के बारे में, जिम्मेदारी उठाने के बारे में। हम चींटी, बाइबल बताती है चींटियों से सीखो। और हमें से कितने हैं जो काम नहीं करना चाहते, जिनकी तो शायद मैं दुआ करता हूं ऐसा कभी ना हो, शायद कोई प्रार्थना ही ऐसे करते हो मेरी जॉब छुटवा दे, मेरे को काम नहीं करना, मेरी पत्नी अच्छा कमाती है, बढ़िया, मेरा बेटा जवान हो गया, मुझे काम नहीं करना। मेरे प्रियो, जब तक हो सके काम करो। हालेलुया। और अपने काम करने के द्वारा आप प्रभु की महिमा करते हैं, काम करने के द्वारा आपकी जरूरतें पूरी होती हैं, काम करने के द्वारा ही आप धनी भी होते हो। परमेश्वर काम का ही प्रयोग करेगा आपको धनी बनाने के लिए।
हालेलुया। तो आप अपनी अपनी फील्ड में नौकरी करो, जो भी आपका फील्ड है उसमें नौकरी करो। अगर आपके फील्ड में जो आपका क्षेत्र है अगर उसमें कोई नौकरी नहीं है, किसी भी फील्ड में नौकरी करो, डिलीवरियां करो, दुकान पे काम करो, कुछ भी करो, लेकिन काम करो। बहत्तर साल बुजुर्ग एक महिला है जिन्होंने हमको पाला पोसा जब हम हॉस्टल में थे। उनका एक पैर नहीं है, उनका एक पैर नहीं है, बहत्तर साल की उम्र है। अब तक वो मुझसे रिक्वेस्ट करती हैं, जॉय बेटा मेरे लिए कोई काम हो तो बताना। मैंने बोला, हम उनको सिस्टर बोलते हैं, मैंने बोला सिस्टर आप कैसी बात कर रही हैं, आप आराम से घर पे रहिए, मैं आपके घर पे हर हफ्ते सब्जियां पहुंचाऊंगा, हर हफ्ते राशन पहुंचाऊंगा, आप काम। सिस्टर आप बहत्तर साल की हो गए। जॉय तूने मुझसे बचपन में अब तक ये नहीं सीखा कि हमें मेहनत करनी है जब तक हम जीवित हैं। बुजुर्ग हैं, एक पैर भी नहीं है, शादीशुदा भी नहीं है, कोई बच्चे नहीं है, अपना घर है गोवा में, तो ऐसा नहीं कि पैसे की मोहताज हैं, पर काम करना है। मेरे प्रियो, काम की इज्जत करना सीखो। काम कोई अशुद्ध चीज नहीं है। परमेश्वर आपके काम के द्वारा ही अपनी महिमा आपकी जिंदगी से लेगा। अगले हफ्ते और सिखाएंगे आपको काम के विषय में, अगले हफ्ते आप लोग जरूर आना। तो पैसा कमाने के लिए बाइबल के सिद्धांत, पहला सिद्धांत क्या है? पैसा कैसे कमाएंगे? बोलो कैसे कमाएंगे? काम करके। दूसरा सिद्धांत क्या है? बचत करके। हम बचत करके अपने जीवन में धनवान हो सकते हैं। मैंने पांच साल पहले, खैर साढ़े पांच साल पहले समथिंग, मैंने अपने आ, किसी की मैंने कहीं से सीखा, कहीं से सुना, फिर इंटरनेट पर बहुत सीखा और फिर मैंने उस माध्यम से मैंने बचत करना शुरू किया। हर महीने तीन हजार रुपये, आप मेरे भाई बहनों, मेरा परिवारों में खुल के बता सकता हूं, ठीक है। हर महीने तीन हजार रुपये बस बड़ी लगन से हर महीने पांच तारीख को मेरे बैंक अकाउंट से तीन हजार रुपया कट जाता है। पिछले पांच सालों में मैंने जितना पैसा अब तक डाल दिया तीन तीन हजार करके, वो पैसा इतनी तेज गति से बढ़ गया क्योंकि मैंने बचत को गंभीरता से लिया। तब मैंने सीखा कि मैंने बहुत साल पहले वहां पे जमीन में पैसा डाला, ये किया वो किया, काश वो सब कुछ मैंने ना किया होता, काश यहां पे पैसा डाला होता, मेरा पैसा कभी नहीं मरता। मैं हैरान हूं जितना पैसा मैंने कमा लिया घर पे बैठे बैठे, सिर्फ मैंने तीन तीन हजार उस म्यूचुअल फंड में पैसे डालता गया, डालता गया, डालता गया। मैं तो हैरान था जब मैं तो उसको ऐप को कभी खोला भी नहीं, कुछ सालों के बाद खोला तो मैं तो बार बार चेक किया ये सच है कि नहीं, क्योंकि इतना मेरा पैसा बढ़ गया। मुझे अब आपको याद नहीं आ रहा, लेकिन लगभग दो लाख रुपया मैंने डाल दिया और अभी लगभग पौने चार लाख वो पैसा हो चुका है केवल पांच सालों के अंदर।
मैं इसलिए आपको खुल के बोल रहा हूं क्योंकि ना मैंने मैंने आप लोगों के आप आप लोगों के दुखों को सुन के ना आपके लिए प्रार्थना की है। जब आप मूर्खता के काम करते हैं कि अपने पैसे बचाने के लिए आप अपने आसपास के पड़ोसियों, दोस्तों के साथ मिलकर कमेटियां डालते हो। मैं आप मैं अब मैं बोल सकता हूं इस, क्योंकि फिर आप रोकर मेरे पास ही आते हो। मैं आपको बोल सकता हूं ये मूर्खता बंद करो। कमेट कमेटियां पैसा कमाने का, बचाने का तरीका नहीं है। यहां बैठे हैं एक दो लोग जो कमेटियां लेके भाग गए, अभी उसकी किश्तें भरते जा रहे हैं। क्योंकि आप लोग पढ़े लिखे लोगों के बीच में रहते हो, शहर में रहते हो, सीखना नहीं चाहते हो, वही पुराने जमाने के जो तरीके हैं जिनमें कोई लाभ नहीं, उन्हीं को उन्हीं में चलना चाहते हो, नए तरीकों से बचत नहीं करना चाहते हो। गलती तो आपकी है, गलती आपकी है। कम, कमेटी वाला पैसे लेके भाग गया, या उससे मेरी ये भी केस हुआ है, दुश्मनी हो गई मेरी उससे, ओ वो मेरे दो लाख रुपया नहीं दे रहा। क्यों? क्योंकि तू एक आदमी से डील कर, तू अपनी मेहनत का पैसा किसी एक इंसान पर भरोसा कैसे कर सकता है? तो कमेटियों के द्वारा पैसा बचाना बंद करो। पर पहले बाइबल में देखते हैं बचत करना अच्छी, अरे हमें तो विश्वासी लोगों को तो इसमें डालना चाहिए, प्रभु के राज्य में डालना चाहिए, थोड़ी बचत करनी चाहिए। ये भी है, एक्सट्रीम हो रहे हैं हम, ज्यादा हो रहे हैं। प्रभु को दे दो सब कुछ, हमें बचत नहीं करनी चाहिए। बाइबल बचत करना हमें सिखाती है। देखते हैं बाइबल इसके बारे में क्या कहती है। नीति वचन उसके 21 का 20 वचन नंबर 7 देखो और मिल, मिलकर मेरे साथ पढ़ो। वचन नंबर 7, 21 का 20, 1 2 3 पढ़ो। बुद्धिमान के घर में उत्तम धन और तेल पाए जाते हैं, परंतु मूर्ख उनको उड़ा डालता है। मतलब बुद्धिमान के घर में बहुत होता है भैया, तेल मतलब धन सब कुछ बहुत बुद्धिमान के घर में बहुत, नहीं लिखा अमीर के घर में बहुत होता है। किसके घर में होता है? बुद्धिमान के घर में बहुत होता है, क्योंकि वहां पे लिखा है, आगे क्या लिखा है, क्योंकि मूर्ख क्या करता है, उसे उड़ा डालता है। तो यहीं से हम सीखते हैं बुद्धिमान के घर में ज्यादा क्यों है, क्योंकि बुद्धिमान ने क्या की? बचत की। जो कमाया बुद्धिमान ने सब कुछ उड़ा नहीं दिया, लुटा नहीं दिया, बुद्धिमान ने बचाया, इसीलिए बुद्धिमान के घर में ज्यादा है। लेकिन मूर्ख सब कुछ उड़ा दिया उसने। कहते हैं कि आपकी कमाई का 20%, आपकी कमाई का 20%, 20% आपकी कमाई का पैसा बचत में जाना चाहिए।
बचत में कम से कम 20% हर महीने पहले वो बचत को पहले निकाल दो, जो बचा उसी से जियो। नहीं तो कम से कम, कम से कम 10% आपका बचत के अंदर जाना चाहिए। और कुछ भी खर्चा करने से पहले आपको जो बचाना चाहते हो वो पैसे, वो हमें बचाना पहले चाहिए। और मैं सिर्फ आप लोगों, क्योंकि मैं आप लोगों को जानता हूं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि कमेटियों में पैसा डालना बंद करो। आज के बाद कमेटियों के द्वारा बचत नहीं करना, बस फाइनल है, नहीं करना। अगर आपको डाउट है आप आके हमसे बात कर सकते हैं। अगर आपको तब भी कन्विंस नहीं है तो आप कमेटियां डाल लीजिए, आप हमको तो दे नहीं रहे हैं, आप डालिए कमेटियां। कुछ लोग, एक भाई का मेरे पास फोन आया, पास्टर जी चर्च के अंदर ना हमें लोगों से बात करनी है क्योंकि हम ना बीमा बेचने का काम शुरू किया है। अच्छा जी, कौन सी बीमा बेचते हो? जीवन बीमा। ये भी एक और तरीका है हमारे लोग जो बचत करने के लिए जीवन बीमा खरीदते हैं। दू-, दूसरी मूर्खता है, आप, आपको पता है जीवन बीमा क्यों करवाया जाता है? लाइफ इंश्योरेंस, जीवन बीमा इसलिए करवाया जाता है ताकि आपके मरने के बाद आपके घर वालों को कुछ पैसा मिल जाए, वो तो ठीक है, लेकिन हम लोग ब-, ब-, क्यों करते हैं जीवन बीमा? इतने सालों के बाद मुझे क्या मिलेगा, ऐसे ही बोलते हैं, कितने साल कितना पैसा देना है उसके बाद मुझे कितना पैसा मिलेगा। आप स-, आप इन लाइफ इंश्योरेंस की स्टार्टिंग में ही आप गलत हैं, क्योंकि लाइफ इंश्योरेंस जी-, जीवन बीमा आपके मरने के बाद आपके परिवार को पैसा मिल जाए उसके लिए होता है, ना कि इसके लिए होता है कि आप 10 साल तक डालेंगे, 12 साल तक डालेंगे, हाँ जी फिर मुझे कितना मिलेगा, हाँ यार ये तो ठीक है, 10 साल में मैंने 1 लाख डाला और मेरे को एक लाख चालीस मिल जाएगा, ठीक है ना। और हमें लगता है चलो हम अपना पैसा वहां पे डालना शुरू करते हैं। मैंने 2000, खैर बहुत साल पहले मैंने ये मूर्खता की थी, चलो मुझे पैसा बचाना है, मेरे पापा की डेथ हो गई, अब मैं कमाई करता हूं, मुझे जिम्मेदार बनना है, मुझे मेरी माँ के बुढ़ापे के लिए करना है, मुझे मेरी बहन की शादी करनी है, ब्ला ब्ला, चलो मैं, मैं बचत करूंगा। और क्या किया, और जीवन बीमा खरीद के लिए डाला और पैसे डालते गए उसके अंदर। 8-9 साल की मेहनत के बाद मुझे जितना, जितना मैंने डाला था उससे भी 2-3 हजार मुझे कम मिले। इतने साल पैसे डालने पड़े, क्यों? क्योंकि हम लोग जीवन बीमा पर बड़ा विश्वास करते हैं। जीवन बीमा खरीदेंगे तो शायद इतने सालों के बाद मुझे इतना मिल जाएगा। मेरे प्रियो, जीवन बीमा को सिर्फ जीवन बीमा के लिए लें, उसके लिए एक अलग प्रकार का इंश्योरेंस होता है जिसको, जिसके बारे में बहुत लोग नहीं जानते, उसको बोलते हैं टर्म प्लान। सारे जोर से बोलो, क्या बोलते हैं? Term plan. अगर आपको जीवन बीमा खरीदना है, टर्म प्लान को ही खरीदें, जो कि बहुत सस्ता होता है और उस पे 30 साल या 35 साल तक आपको एक ही दाम देना पड़ता है, हर साल प्रीमियम देना पड़ता है, वो बढ़ेगा नहीं, वो बहुत कम रहेगा। 35 साल तक यदि आप जीवित रह गए तो वो पैसा आपका गया, लेकिन उसके पीछे जो आपको कवरेज मिलता है वो बहुत तगड़ा मिलता है।
जीवन बीमा इसी को तो बोलते हैं, मेरे मरने के बाद मेरे परिवार को अच्छा पैसा मिलना चाहिए। तो टर्म प्लान होता है जो हमें अपनी जीवन बीमा की जरूरतों के लिए ले, ले लेना चाहिए। लेकिन अगर आपको बचत करनी है, अगर आपको बचा बचा के बाद में पैसा पाना है, तो और बहुत से अच्छे तरीके हैं। और मैं सब कुछ तो अभी फाइनेंशियल ज्ञान यहाँ पे नहीं दे सकता हूँ, लेकिन मैं आपसे विनती करता हूँ कि आप लोग मदद को मांगो। मनोवा भाई हैं, मैं हूँ, चर्च में और भी लोग हैं, भाई स्वप्निल हैं, इन लोगों की मदद को मांग सकते हैं। भाई मनोवा एक्सपर्ट हैं इस मामले में, उनको पकड़ लो। भैया हमारा, मैंने जब मैंने सीखा, मैंने सोनू भैया बस मैंने बोला अगर आपको करना है मैं तो कर रहा हूं, तुम भी कर लो, तो उन्होंने किया। उन्होंने भी म्यूचुअल फंड का अकाउंट खोला, वेरोनिका बहन ने भी खोला, आज वो उसका लाभ उठा रहे हैं। इसलिए मेरे प्रियो, मैं क्योंकि आपसे प्रेम करता हूं, मैं इसलिए आपको बोलता हूं, आप लोग इतनी मेहनत करते हो, अपने पैसों को मत बर्बाद करो। किसी और कोई आदमी आपकी गली में आया, कोई एजेंट है, उसने कुछ बोल दिया, उस पर विश्वास करके आपने अपने सारे पैसे बर्बाद कर दिए। हमारे नाथूपुर में एक बहन रहती है, वो आदमी आया, उससे दस दस हजार रुपए तीन साल के लिए तीस हजार रुपया एक साथ लेके चला गया। डाला उसने को एक, सिर्फ दस हजार रुपये डाले और बीस हजार रुपये लेके गायब हो गया। क्योंकि हम भरोसा करते हैं ऐसे लोगों के ऊपर। पढ़े लिखे लोगों के बीच में रहते हो तो पढ़े लिखे लोगों की मदद को मांग कर बुद्धिमत्ता के साथ अपनी मेहनत का पैसा जोड़ो। लेकिन बचत करना जरूर हमारे लिए जरूरी है और बचत करने से हमारा धन बढ़ता है। मैं तो हैरान हूं, दो लाख डालकर, लगभग दो लाख डालकर पौने चार लाख हो गया मेरा पैसा। मैं तो बहुत खुश हूं और मेरा मन करता है कि और भी मुझे डालने चाहिए थे इसके अंदर। मेरे प्रियो, बचत करना एक आदत है जो आपको डालनी है। देखिए बाइबल क्या बताती है, नीति वचन तेरह के इक्कीस में, वचन नंबर आठ क्या कहता है, निर्धन के पास माल नहीं रहता, परंतु जो अपने परिश्रम को बटोरता उसकी बढ़ोतरी होती है। कहने का मतलब जो धीरे धीरे जोड़ता है। इंग्लिश निवेश, अभी आप ध्यान से सुनिए, मेरे पास जो वचन इंग्लिश में इसमें ऐसे लिखा हुआ है कि जो धांधली करता है उसका पैसा चले जाता है, लेकिन जो अपने पैसे को थोड़ा थोड़ा करके जोड़ता है वो अपने पैसे को बढ़ाता है। जो अपने पैसे को थोड़ा थोड़ा करके जोड़ता है, थोड़ा थोड़ा करके जोड़ता है, बचत करता है, वो अपने पैसे को बढ़ाता है। ये बाइबल का सिद्धांत है। बाइबल बताती है कि हमें बचत करनी चाहिए। क्यों करें बचत? क्या परमेश्वर पर विश्वास नहीं कर सकते अपनी जरूरतों के लिए? मेरे प्रियो, मेरी इस कहानी को सुनो, यीशु मसीह ने बताई थी। यीशु मसीह ने कहा, तुम में से कौन है जो अपना मकान बनाने चले और मकान बनाने से पहले सारा हिसाब किताब ना लगाए कि उसे कितनी ईंट, कितना सीमेंट, कितनी मिट्टी, कितना क्या, कितना सब कुछ लगेगा। क्या हम मकान बनाने के लिए, मकान बनाने के लिए, मकान बनाने से पहले क्या हम हिसाब किताब नहीं लगाएंगे?
उसी प्रकार हमें अपना घर चलाने के लिए भी हमें योजना बनाने की बहुत जरूरत है। और तीसरी बात जो है वो यही है, प्लानिंग होना बहुत जरूरी है। अगर आप अपने पैसा कमाना चाहते हो तो सबसे पहले क्या कर, आपको लगा होगा पास्टर जी बोलेंगे लॉटरी की टिकट खरीदो, 21 दिन फास्टिंग करो, 22वें दिन काम हो जाएगा। ऐसे नहीं, दुनिया ऐसे नहीं चलती, विश्वासियों की दुनिया तो ऐसे नहीं चलती। ये तरीके शायद आपको इतना मजा नहीं आ रहा, बचत वाले में थोड़ा बहुत आ रहा होगा, लेकिन काम करने वाले में भी मुझे पता आप लोगों को इतनी, इतना मजा नहीं आया। पास्टर जी मसाला नहीं है इसमें, वो आपकी प्रॉब्लम है। अगर आपको पैसे कमाने हैं तो ये तीन सिद्धांत हैं। पहला सिद्धांत क्या है बोलो? काम करना है। कैसे करना है काम? काम चोरी करके, बॉस को गालियां निकाल के, झूठ बोल के, दादी को मार के छुट्टी मारना। बहुत लोगों ने दादी मारी है अपनी, और छह महीने बाद नया बॉस आया, फिर दादी मर गई। छह महीने बाद फिर बहुत दा, दादी की आत्मा ही आके एक दिन पीछे पड़ेगी आपके। हाँ जी, काम अच्छे से करना है, झूठ नहीं बोलना, अपने काम में एक्सेलेंट होना है। पहला सिद्धांत काम। दूसरा क्या है? बचत। कमेटियां डालनी है, करेक्ट? कमेटियां डालनी है, डालनी है तो डाल लो, मेरे पास प्रार्थना के लिए मत आना जब कोई पैसा के लिए लेके भाग गया। और मुझे पता है कि देखो मुझे भी नहीं आता था, even I did not know, मुझे नहीं मालूम था, तो आपको भी नहीं मालूम है। पहले तो मान लो मुझे नहीं आती बचत कैसे करनी है, फिर सीखो जिसको आती है। मत शर्माओ अपने घर का सारा किसी को बताने के लिए, सबको मत बताओ, जिस पर भरोसा करते हो उसको बताओ कि ऐसा है भैया, मेरी मेरी तनख्वाह बारह है, मेरी पत्नी आठ कमाती है, मेरा बड़ा बेटा सात कमाता है, ये तो हमारी कमाई है। अब वो आप पूछेगा आपके खर्चे कौन से हैं, ये हमारे खर्चे हैं। फिर वो आपको बताएगा किस प्रकार आप बचत कर सकते हो, लेकिन थोड़ी थोड़ी बचत करना जरूरी है। और तीसरा क्या है? प्लानिंग करना। यीशु मसीह ने कहा तुम में से कौन है जो मकान बनाने चले और पहले प्लानिंग ना करे कितना पैसा लगेगा? तो सोचो, जो एक्टिविटी एक बार करनी है, वन टाइम करनी है, मकान बनाना है, अगर उसके लिए प्लानिंग करना है, यीशु मसीह सिखाते हैं, तो वो मकान बनाने के बाद जो घर चलाना है, जो हर महीने चलाना है और जो सारी उम्र चलाना है, क्या उसके लिए प्लानिंग नहीं लगेगी? अगर एक बार मकान बनाने के लिए प्लानिंग लगती है तो हर महीने सारी उम्र घर चलाने के लिए भी प्लानिंग करना अति अति आवश्यक है। एक कागज को लेके उस पे लिखना बहुत जरूरी है। कितना हम कमाते हैं एक तरफ लिख डालो, और कितने हमारे खर्चे हैं, उसकी बहुत सारी चीजें, कितना हमारा किराया है, कितना हमारा बिजली का बिल होगा, कितना हमारा खाने पीने का होगा, कितना हमारा मेट्रो या ऑटो या जो भी है, हमारे ट्रैवल का कितना पैसा खर्च होगा, कितना मुझे किश्त भरनी है जो पहले लोन ले रखे हैं जो नहीं लेने चाहिए थे उतारने तो पड़ेंगे, कितनी मेरी ईएमआई है। कई लोग तो फोन खरीदते हैं ईएमआई के ऊपर।
खैर, सो हम, हमें सारे खर्चों को एक तरफ लिखना है, फिर इतना पैसा मुझे बचत करना है उसी में लिखना है, कितना पैसा मुझे कलीसिया में डालना है वहां पे लिखना है, जो आपका दान दशवांश भेंट चढ़ावा है वो भी उसके अंदर लिखना है। और फिर योजना बना के पता चलेगा, अरे मेरे खर्चे तो बहुत ज़्यादा हैं, कमाई तो कम है, तो जब तक कमाई बढ़ती नहीं तब तक खर्चों को कम करना पड़ेगा, खर्चों को कम करना पड़ेगा। और इसके लिए अगर आपको किसी की मदद चाहिए तो मदद लेना अच्छी बात है। और तीसरा क्या है, हमें प्लानिंग करनी है, अपने अपने खर्चों को हमें प्लान करना है। अगर हम, खैर, सो ती, तीनों सिद्धांत कौन से हैं, पहला बता दो, बताओ बताओ क्या है? मेहनत कम, मेहनत करो और कमाओ। दूसरा, थोड़ा थोड़ा करके बचत करो। तीसरा, प्लानिंग करके बुद्धिमत्ता से खर्च करो। अब फटाफट देख, ठीक से काम करने के लिए और बचाने और प्लानिंग करने के लिए हमें पैसे को बाइबल के नज़रिए से देखने की ज़रूरत है। एक प्रवचन सुन के हम बिल्कुल ठीक नहीं हो जाएंगे। हमारा पर्सपेक्टिव, हमारी सोच, हमारा देखने का नज़रिया पैसों को, वो बाइबल का नज़रिया होना चाहिए। फटाफट मैं आपको इन बातों को बताऊंगा। हर महीने अपनी कमाई के लिए धन्यवाद दो, कुड़कुड़ाओ मत, लेकिन धन्यवाद दो। जब तनख्वाह आई, हाथ में पकड़कर या बैंक में आ गई, तो प्रार्थना करके, परमेश्वर मैं इसके लिए तुझे धन्यवाद देता हूं, ना कि सीधे आए हाय इतने कम पैसे आए। अगर आप शुरू में ही आप कुड़कुड़ाएंगे, शिकायत करेंगे, दिल में धन्यवाद नहीं है, मेरे भाइयों बहनों कहां से आशीष की कामना करते हो? दूसरी बात, प्रभु के राज्य के लिए, प्रभु के विस्तार के राज्य, प्रभु के राज्य के विस्तार के लिए, प्रभु के कार्य के लिए दान दो। दशवांश हमारे लिए नियम नहीं है, लेकिन दशवांश देना हमारे लिए एक अच्छा, एक अच्छा तरीका है जो हम अपने जीवन में कमा सकते हैं, लगा सकते हैं। अगर मेरी परिवार की तनख्वाह बीस हजार है टोटल, तो मुझे दो हजार रुपया निकालकर परमेश्वर के राज्य में देना एक अच्छी शुरुआत है हमारे लिए। उस, उससे अगर आप कम करेंगे, दिल से देंगे, कोई बात नहीं, उससे ज़्यादा देंगे प्रभु आपको आशीष देगा। लेकिन प्रभु के राज्य के लिए निकालना बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग इंतजार कर रहे हैं, पहले मेरे कर्जे खत्म हो जाएं फिर प्रभु के राज्य में दूंगा, पहले मेरे कर्जे खत्म हो जाएं फिर प्रभु के राज्य में दूंगा। मैंने तो यह सीखा है, पहले प्रभु के राज्य को दो। आगे, दूसरों या गरीबों की मदद के लिए जरूर दें, ठीक है। चौथी बात, आप कंजूस मत बने लेकिन उदारता से दें। और ये सारे वचन मैं अभी स्किप कर रहा हूं, यहां पे ये सब वचन लिखे हुए हैं, जो जो कुछ भी यहां बता रहा हूं ये सब कुछ वचन पे आधारित है। कंजूस लिखा है कि जो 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 बांटता है वो और बटोरता है, ऐसे लिखा है, जो बांटता है वो और बटोरता है। आगे आगे बढ़ते हैं, कभी भी कर्जे में ना रहें। जिस चीज की आपको जरूरत नहीं है, सचमुच में जरूरत नहीं है, उस चीज को ना खरीदें। जिस चीज की जरूरत है बट उसके लिए पैसा नहीं है, उस चीज को भी ना खरीदें।
बेवजह कर्जों में ना डूबे। संसार का अस्थाई रूप स्वरूप को याद रखें। कहने का मतलब कि संसार टेम्पररी है। हमें एक यात्री की मानसिकता चाहिए। किसकी मानसिकता? यात्री की मानसिकता हमें चाहिए। यात्री क्या करता है? क्या सारा घर का सामान लेके चलता है? सारे कपड़े लेके चलता है? बताओ मेरे को। हमें इस पूरे जीवन को यात्री के समान जीना है। कम से कम, कम से कम ये विचारधारा हमारे अंदर होनी बहुत जरूरी है। आपको समझ में आ रहा है या मैं कुछ और भाषा बोलूं? समझ में आ रहा है? ओके, आगे, पैसों के मामले में खराई रखें, झूठ ना बोलें, जिससे पैसे लिए उसको वापस करें। अगर किसी ने आपको कुछ पैसा दिया उसमें से अपनी कमीशन ना जोड़ें। एकदम साफ सफाई से खराई के साथ कभी भी पैसों में घपलेबाजी ना करें, कभी भी ना करें। अमीर बनने की धुन में सवार ना हो। ओके, पागल ना हो जाएं कि मुझे अमीर बनना है। आज तो वचन में पास्टर ने सिखा दिया काम करना है, चलो ठीक है, हम चोरी चकारी नहीं करेंगे, काम ही करेंगे, बट इतना काम करेंगे छह छह साल हो गए चर्च नहीं आए। अमीर बनने की धुन में पागल नहीं होना है। आगे बढ़ें, अपनी अपनी जरूरतों के लिए परमेश्वर पे भरोसा रखें। मैं लगातार आपको अपने जीवन से अपनी गवाहियां बताता रहा हूं किस प्रकार परमेश्वर ने हमारे परिवार में हमें हमारी हर जरूरत को, हर जरूरत को पूरा किया है। It is a good thing to be in a place of want. अगर आप एक ज़रूरत के स्थान पे है ना कि जहां पे आपको कुछ चाहिए, आपकी कोई ज़रूरत है, आपके पास वो चीज़ नहीं है, वो एक अच्छी जगह है। पता क्यों? क्योंकि उस जगह पे आपको प्रभु के दर्शन होंगे। उस जगह पे प्रभु अपना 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 बल आपको दिखाएगा, अपना प्रेम आपको दिखाएगा, अपना चमत्कार आपको दिखाएगा। तो कभी-कभी तो सिर्फ प्रभु का चमत्कार देखने के लिए हमारी जिंदगी में कमी होती है, और कभी-कभी प्रभु हमारी जिंदगी में कमी डालता है क्योंकि वो उस कमी के द्वारा आपके विश्वास को परख रहा होता है। परमेश्वर आपके विश्वास को परखता है, आपको एक ऐसे जगह पे खड़ा करके जहां पे आपके पास कोई जरूरत तो है लेकिन वो उस, उस चीज के लिए आपके पास पैसे नहीं है। खड़े रहो वहीं पे और खुदा को पुकारो क्योंकि वो आपको निराश नहीं करेगा। परमेश्वर पे भरोसा रखो। दसवां, जिद्दी मत बनो बल्कि सीखो, सलाह लो और योजना बनाओ। कई लोग अपने ईगो में, मैं क्यों बताऊं अपने घर का सब कुछ किसी और को, हम अपने आप कर लेंगे, हमारे पास क्या अकल नहीं है। और इसी घमंड में लोग बर्बाद हो जाते हैं। हमें सब कुछ नहीं आता, मुझे सब कुछ नहीं आता। इसलिए जिद्दी मत बनो, नम्र बनो और सीखो, सलाह लो और अपने परिवार के लिए योजना बनाओ। आगे, पैसे से प्रेम मत करो।
पहले परमेश्वर और उसके राज्य की खोज करो। ये सारे वचन लिखे हैं इसमें, घर जाके पढ़ लेना, ठीक है। पहले परमेश्वर और उसके राज्य की खोज करनी है। पहले, सारे मेरे पीछे बोलो, कब? पहले। तो पहली खोज किसकी होनी चाहिए? परमेश्वर की। उसके बाद मैं हमेशा कहता हूं, मेरे भाइयों को हमेशा कहता हूं, मेरे प्रियो, अगर आप सेवा में हो ना, आप प्रभु के पीछे पीछे, पैसा आपके पीछे पीछे, ऐसा ही होता है। नहीं तो बहुत बार हम ये सोचते हैं जब पैसा आएगा तब मैं खुदा की सेवा करूंगा। ऐसा नहीं है। आप प्रभु के पीछे, पैसा आपके पीछे। पहले प्रभु और उसके राज्य की खोज करो। परमेश्वर या पैसा, एक को चुन लो। दोनों की परमेश्वर, यीशु मसीह ने कहा तुम परमेश्वर और पैसा दोनों की सेवा नहीं, दो, दो मालिकों के गुलाम एक टाइम पर हम नहीं बन सकते, एक का ही बनना पड़ेगा। या तो प्रभु का गुलाम बन जाओ या पैसे के गुलाम बन जाओ। एक अमेजिंग बात है, मुझे बोलनी नहीं चाहिए, अगर आपको पैसा चाहिए, पैसे के गुलाम बन जाओ, पैसा पा भी लोगे सच में, पर परमेश्वर नहीं पाओगे। अगर आपको पैसा कमाना है, बिना परमेश्वर के पैसा कमाया जा सकता है, बट फिर परमेश्वर आपके जीवन में ना रहेगा और जो दुख आपके जीवन में आएगा, लिखा है कि उसी पैसे को अपनी आंखों से देखते हुए तुम देखोगे, जाते हुए अपनी आंखों से उस पैसे को जाते हुए देखोगे जिस पैसे के लिए तुमने प्रभु को छोड़ा था। सही प्रार्थना करें। यहां पे एक प्रार्थना है, हे प्रभु मुझे इतना अमीर मत बना कि मैं तुझे भूल जाऊं, और हे प्रभु मुझे इतना गरीब मत बना कि मैं चोरी करूं। वचन में लिखा है ऐसी प्रार्थना। यीशु ने भी कहा हमारे प्रतिदिन की रोटी आज हमें दे दे। और अंत में परमेश्वर के धन के अच्छे भंडारी बन जाएं। भंडारी मतलब ध्यान रखने वाला। भंडारी मतलब ध्यान रखने वाला। जो पैसा आप कमाते हो वो किसका है? हमने कहा था परमेश्वर का। तो जो आप कमाते भी हो वो है किसका? तो आप उस पैसे पे मजे कर रहे हो या वो पैसा जो आपने कमाया आपकी मेहनत से आपके पास आया, पर वो है किसका? तो आप उसके मालिक ठहरे या भंडारी ठहरे? भंडारी। ध्यान रखने वाले हो केवल। उस पैसे का हिसाब किताब रखना है, उस पैसे को जिम्मेदारी के साथ खर्च करना है, उस पैसे का दिखावा भी नहीं करना है। मेरे प्रियो, मैं यहीं पर समाप्त करूंगा। प्रभु हम सबको आशीष दे। अगले हफ्ते हम, अ, काम के बारे में सीखेंगे। अगले हफ्ते आप जरूर आना और हम काम के बारे में सीखेंगे।